जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल study blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। तो उम्मीद करते हैं कि आपकी रेलवे ग्रुप डी की पीईटी की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। जैसा कि आपको बताया कि रेलवे ने ऑफिशियल नोटिस जारी करके ये बता दिया है कि 24 दिसंबर तक आपका रेलवे ग्रुप डी का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। हालांकि रेलवे ने एक गलती यहाँ पर बहुत बड़ी की है कि फुल शेड्यूल यहाँ नहीं दिया गया है और कल यहाँ ट्विटर कैंपेन हुआ है जिसमें कि आपकी नई वैकेंसीज आने के भी बहुत बड़े चांसेस यहाँ पर हो गए हैं। जैसे यहाँ पर देखिए आपका ये रेलवे ग्रुप डी का प्रोसेस थोड़ा सा आगे बढ़ेगा, आपकी नई वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। वन बाय वन आपको यहाँ पर 2023 के अंदर पूरी की पूरी यहाँ पर रेलवे की वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। सबसे पहले आपको एएलपी दिखेगा, फिर यहाँ पर आरपीएफ दिखेगा, फिर टीटीई की भर्ती जो कि काफ़ी समय से यहाँ पर नहीं ली गई है। लास्ट जो टीटीई की भर्ती थी वो 2013 में हुई थी, उसके बाद से अभी तक यहाँ पर इस बार जो एनटीपीसी हुआ है 2019 का, उसमें भी यहाँ पर टीटीई की वैकेंसी नहीं थी। तो यहाँ पर हो सकता है कि रेलवे यहाँ पर एनटीपीसी के अंदर ही इस बार टीटीई की वैकेंसी ले, या फिर हो सकता है टीटीई की वैकेंसी यहाँ पर अलग से निकाली जाए। लेकिन टीटीई के यहाँ पर 7000 प्लस पद हैं और ये यहाँ पर जो रिटायरमेंट अगर और कुछ लोग यहाँ पर हुए होंगे तो उससे देखकर यहाँ पर जो वैकेंसीज है ये यहाँ पर नंबर बढ़ भी सकता है। तो ये नंबर जो है आप 7000 मानकर ना चले, ये नंबर जो है 8000, 9000, 10000 तक भी पहुँच सकता है। तो एक बहुत बड़ी वैकेंसीज आपके पास आने वाली है। अब देखिए, अब जो रेलवे ग्रुप डी जिन्होंने दिया है, और देखिए रेलवे ग्रुप डी की जो नई वैकेंसी है वो भी आपको 2023 के अंदर देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपका एएलपी, फिर यहाँ पर आरपीएफ, फिर आपका यहाँ पर एनटीपीसी या फिर टीटी, दोनों में यहाँ पर हो सकता है एनटीपीसी के अंदर ही यहाँ पर टीटी को इंक्लूड कर लिया जाए या फिर यहाँ पर टीटी की वैकेंसी आपको अलग से भी देखने को मिल सकती है। लेकिन यहाँ पर आपको वैकेंसी मिलेगी, ये एक निश्चित तौर पर बात है, क्योंकि दो हज़ार चौबीस में यहाँ पर लोकसभा चुनाव होने हैं और कल का जो ट्विटर कैंपेन है वो यहाँ पर काफ़ी ज़बरदस्त ट्रेंड किया था और उसके बाद यहाँ पर देखिएगा आपकी वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। रेलवे ग्रुप डी की वैकेंसी सबसे लास्ट में देखने को मिलेगी, लेकिन इस बार जो वैकेंसी आपकी आएगी, सरकार किसी भी तरह की यहाँ पर गलती नहीं करना चाहती है। तो यहाँ पर देखिए इसीलिए जो आपकी वैकेंसीज इस बार आने वाली हैं, इतना ट्विटर कैंपेन हो रहा है क्योंकि यहाँ पर जो ऑनलाइन चीज़ें इतनी ज़्यादा यहाँ पर हावी हो गई हैं या फिर हम कहें कि इतनी ज़्यादा ट्रेंड में हैं, जिसकी वजह से जो स्टूडेंट है वो अपनी बात को सरकार तक बहुत ईजिली पहुँचा सकते हैं। तो अब क्या होगा कि इस बार जो वैकेंसीज आपकी आएंगी और जो पिछली साल का आपने मतलब अभी 2022 का ही आपने देखा 26 जनवरी को छात्रों ने किस तरह का यहाँ पर प्रदर्शन किया था, तो उसको देखकर भी यहाँ पर सरकार पूरी तरह से, सरकार को पता है कि यहाँ पर छात्रों के साथ छलावा करना बहुत बड़ा यहाँ पर भारी पड़ सकता है सरकार को अगले 2024 के लोकसभा चुनाव में। तो इसीलिए सरकार किसी भी तरह का रिस्क नहीं लेगी और इस बार अगर वैकेंसी आएंगी तो टाइम पर वैकेंसीज को पूरा कर लिया जाएगा। इसी तरह से रेलवे ग्रुप डी की वैकेंसी भी जब आएगी तो उसको भी यहाँ पर टाइम पर पूरा किया जाएगा। तो इसीलिए आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी लगातार करते रहिए। अब देखिए सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर जो तीन क्वेश्चन हमारे बने हुए थे कि यहाँ पर आखिर रेलवे ग्रुप डी के सभी जोन का जो SAFE SCORE है वो यहाँ पर क्या रहने वाला है। दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पर क्या चालीस मार्क्स या चालीस से कम वाले जो कैंडिडेट हैं उनका भी यहाँ पर सिलेक्शन होने का चांस है या फिर नहीं है।
तीसरा है यहाँ पर कि पीईटी में आखिर कितने कैंडिडेट यहाँ पर मौजूद रहेंगे या कितने कैंडिडेट यहाँ पर शामिल होंगे, तो ये भी एक चीज़ है, क्योंकि रेलवे ने कहा है कि तीन गुना पीईटी में कैंडिडेट को लिया जाएगा। क्या तीन गुना कैंडिडेट यहाँ पीईटी में आएंगे या फिर नहीं आएंगे, और क्यों नहीं आएंगे और क्यों आएंगे, ये सारे चीज़ों पर फैक्ट के साथ मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिएगा, जो रेलवे ग्रुप डी के अंदर जो SAFE SCORE की अगर हम बात करें तो SAFE SCORE यहाँ पर अभी जितने भी कैंडिडेट हैं जिनका मार्क्स यहाँ पर 45, 50, 42, 43, 50 तक भी आ रहा है, यानी कि 50 से नीचे भी अगर मार्क्स आ रहा है, 40 से ऊपर अगर आपका मार्क्स आ रहा है और 50 से नीचे, मैं सभी जोन की एक साथ बात कर रहा हूँ, तो आप सभी अभी सेफ हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पर सबसे बड़ा जो रोल प्ले करेगा, जो सबसे बड़ा गेम चेंजर साबित होगा, वो आपका यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन होगा। नॉर्मलाइजेशन के अंदर इस बार भी आपको 15 से 20 मार्क्स बढ़ते हुए नजर आएंगे कई जोन में, कई शिफ्ट के अंदर, क्योंकि यहाँ पर शिफ्ट वाइज नॉर्मलाइजेशन है। आपको भी नहीं पता कि आपसे कम मार्क्स वाले, यानी कि आपके बराबर या आपसे कम मार्क्स वाले जो कैंडिडेट हैं उनकी संख्या कितनी है। अगर उनकी संख्या ज़्यादा होगी तो यहाँ पर आपका अच्छा खासा नॉर्मलाइजेशन होने वाला है। यानी कि मान लीजिए आपकी शिफ्ट अगर हार्ड थी, तो आपकी शिफ्ट अगर हार्ड थी तो हार्ड शिफ्ट में आपके 45 नंबर भी आ रहे हैं, तो आप यहाँ पर टॉपर्स की रैंक में हैं एक तरह से, यानी कि टॉपर्स से लगभग नीचे हैं आप, और आपसे नीचे वाले कैंडिडेट भी बहुत सारे होंगे। तो उस केस में क्या होगा कि आपका नॉर्मलाइजेशन बहुत ही बेहतरीन तरीके का हो जाएगा, यानी कि उस केस में आपका जो नॉर्मलाइजेशन है 15-20 नंबर का नॉर्मलाइजेशन भी आपको देखने को मिल सकता है। और अगर आपकी शिफ्ट आसान थी तो हो सकता है उसमें आपका जो मार्क्स है, मान लीजिए आपका मार्क्स वहाँ पर 55 आ रहा है, आपका 60 आ रहा है, तो हो सकता है वो 60 मार्क्स भी आपके क्या हों, ज़्यादा ना हो, आपके कम हो। तो उस केस में क्या होगा कि आपके जो मार्क्स है वो इंक्रीज होने की बजाय डिक्रीज भी हो सकते हैं। तो दोनों चीज़ें हैं यहाँ पर, तो लक फैक्टर बहुत बड़ा काम करेगा। तो इसलिए आपको अभी आशा नहीं छोड़नी है, क्योंकि उम्मीदों का जो बवंडर है या उम्मीदों का जो भंवरा है वो आपको आगे लेकर जाएगा। तो इसीलिए उम्मीदों का जो दामन है वो आपको नहीं छोड़ना है। तो इसीलिए जो आपके 40-45 जितने भी मार्क्स आ रहे हैं, तो अभी आप पीईटी की तैयारी करते रहिए, 2-4 दिन में आपका रिजल्ट आ ही जाएगा, तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अब यहाँ पर है कि 40 मार्क्स जो जिनके आ रहे हैं कैंडिडेट के, क्या उनका सिलेक्शन हो पाएगा? तो मैंने आपको शायद पहले क्वेश्चन के आंसर में ही वो सारी चीज़ें क्लियर कर दी कि 40 मार्क्स वालों का भी सिलेक्शन हो सकता है, क्योंकि देखिए 15-20 मार्क्स इस बार भी बढ़ेंगे। ये मैं आपको अभी भी कह रहा हूँ, जिस दिन रिजल्ट आएगा तो इस वीडियो को भी सेव कर लीजिएगा, आप देखिएगा, आपको क्लियर चीज़ें पता लग जाएंगी। अब तीसरा जो सवाल था हमारा कि आखिर पीईटी में कितने कैंडिडेट शामिल होंगे, क्या पीईटी में पूरे के पूरे 3 गुना कैंडिडेट शामिल होंगे? तो इस बार पीईटी के बाद जो आपकी फाइनल कट ऑफ बनेगी वो यहाँ पर कम ही जाएगी, क्योंकि पीईटी के अंदर इस बार जो कैंडिडेट शामिल होंगे वो बहुत ही कम कैंडिडेट शामिल होंगे, क्योंकि कैंडिडेट यहाँ पर बिखर गए हैं। जो रेलवे ग्रुप डी का जो एग्जाम लिया गया है 4 साल में लिया गया है। पहला तो इसका कारण देखिए मैं आपको बता दूं, 2018 की जो ग्रुप डी थी उसमें भी बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे जिन्होंने, बहुत सारे क्या काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे थे जिन्होंने 2019 की ग्रुप डी का भी यहाँ पर एग्जाम दिया था, या एग्जाम नहीं भी दिया होगा तो फॉर्म जरूर भरा था। तो यहाँ पर हमें तो वही नंबर आ रहा है। अब यहाँ पर देखिएगा अब एग्ज़ाम तो उन्होंने दिया ही है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो कि मैंने खुद यहाँ पर देखा कि जो 2018 का भी उन्होंने एग्ज़ाम दिया है और यहाँ 2019 का भी एग्ज़ाम दिया है, तो बहुत सारे कैंडिडेट ने यहाँ पर एग्ज़ाम दिया है, लेकिन वो इसे ज्वाइन नहीं करेंगे। उन्होंने एग्ज़ाम जो है वो यहाँ पर अपनी क्वालिटी को जज करने के लिए या फिर अपने जो प्रिपरेशन है उसको जज करने के लिए दे देते हैं, लेकिन वो पीईटी में शामिल नहीं होंगे, लेकिन वो कट ऑफ को थोड़ा सा यहाँ पर इफेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर इसीलिए वो कैंडिडेट पीईटी में तो शामिल नहीं होंगे, तो पीईटी के बाद आपको फ़ायदा बहुत ज़्यादा होने वाला है। दूसरा वो कैंडिडेट जिनका एसएससी जीडी में हो गया है, यानी कि 2019 की, 2020 की, 2021 की जो जीडी आई थी उसके अंदर जिनका सिलेक्शन हो गया है, एमटीएस के अंदर जिनका सिलेक्शन हो गया है, फिर उसके बाद यहाँ पर जो कैंडिडेट बच जाते हैं वो स्टेट एग्जाम्स के बच जाते हैं, क्योंकि रेलवे ग्रुप डी के भरोसे ही सारे कैंडिडेट नहीं बैठे हुए थे, तो और भी एग्जाम्स में उनका सिलेक्शन हो गया, तो वो भी कैंडिडेट यहाँ पर पीईटी में नहीं पहुँचेंगे। उन्होंने एग्जाम दिया है, वो आपकी ये जो पीईटी के लिए जो कट ऑफ बनने वाली है उसको इफेक्ट करेंगे, लेकिन पीईटी के बाद जो फाइनल कट ऑफ आपकी डीवी के लिए बनने वाली है उसको इफेक्ट वो नहीं करेंगे, क्योंकि वो पीईटी में ही शामिल नहीं होंगे। और भी बहुत सारे एग्जाम्स है एसएससी के अलावा, यहाँ पर बहुत सारे स्टेट एग्जाम्स है जिसमें कि बहुत सारे कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है, तो उन candidates ने यहाँ पर ग्रुप डी को छोड़ दिया है और वो टॉपर्स कैंडिडेट है जिनका कि सिलेक्शन होना है और जो पीईटी में शामिल होने वाले थे लेकिन वो पीईटी में शामिल नहीं होंगे, यानी कि जो पीईटी के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे लेकिन वो पीईटी में शामिल नहीं होंगे। तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि पीईटी की तैयारी बहुत ज़बरदस्त तरीके से कीजिए, क्योंकि पीईटी के अंदर क्या होगा कि आपको कंपटीशन कम देखने को मिलेगा, यानी कि आपको कैंडिडेट की संख्या कम देखने को मिलेगी। अगर आप अपना पीईटी बहुत अच्छे से पार कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर इस बार जॉब लेने से कोई नहीं रोक सकता है और ये अंतिम मौका होगा। अगर ये मौका आपने गंवा दिया तो फिर आप यहाँ पर रेलवे ग्रुप डी की जॉब इस बार तो नहीं ले पाएंगे, क्योंकि देखिए पीईटी बहुत आसान भी नहीं है और इतना मुश्किल भी नहीं है, क्योंकि देखिए पैंतीस किलो वाली जो बात है, कट्टा आपके कमर के आसपास रह, रखेगा तो वहाँ पर आप दो मिनट में आराम से उसे पहुंचा देंगे। लेकिन जो मेन है रनिंग, यानी कि हज़ार मीटर जो दौड़ना है वो एक बहुत बड़ा टास्क हो जाता है, तो उसके लिए आपको आज से ही प्रिपरेशन करनी है, क्योंकि पीईटी में आपको ज़्यादा समय नहीं दिया जा रहा है। हाँ इतना है कि पीईटी कब होगा, तो पीईटी आपका 12 जनवरी के बाद ही होगा, क्योंकि 12 जनवरी को यहाँ सिकंदराबाद का पीईटी चालू होगा। अगर रेलवे को सभी जोन का पीईटी एक साथ लेना होता तो एक ही नोटिस में यहाँ रेलवे इंक्लूड करता कि सभी जोन का जो पीईटी है वो 12 जनवरी से स्टार्ट होगा, लेकिन यहाँ अलग अलग जोन अपना पीईटी का डेट अनाउंस कर रहे हैं, यानी कि देखिए सिकंदराबाद ने अनाउंस कर दिया, बाकी जोन ने अभी अनाउंस नहीं किया। जैसे ही रिजल्ट आएगा बाकी जोन भी यहाँ पर दो चार दिन में यहाँ पर अनाउंस कर देंगे। तो धीरे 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 यहाँ पर सभी जोन का पीईटी का डेट यहाँ आ जाएगा। तो पीईटी के लिए भी आपको अच्छा खासा समय यहाँ पर मिल रहा है, यानी कि 12 दिन, देखिए 12 दिन तो आपके जनवरी के हो गए, अगर 24 दिसंबर को आपका रिजल्ट आता है तो 12 और 7, क्योंकि 31 का महीना, तो 12 और 7 आपके हो जाते हैं 19, तो यानी कि 19 दिन आपके पास फिर भी हैं, यानी कि रिजल्ट तो आपका इतने दिन पहले आ ही रहा है। तो आपका जो पीईटी है वो बाकी जोन का 12 जनवरी के बाद स्टार्ट होगा। हो सकता है 13, 14, चौदह के बाद तो एक 15 को छुट्टी आती है और कई स्टेट्स में यहाँ पर सकरात वगैरह की, तो यहाँ पर तो इस वजह से यहाँ पर जो आपका पीईटी है वो 16-17 जनवरी से स्टार्ट होगा बाकी जोन्स का। तो इसीलिए आप यहाँ पर आपके पास अच्छा मौका है, अच्छा यहाँ पर टाइम है, क्योंकि रेलवे ने यहाँ पर जो टाइम दिया है, जिन कैंडिडेट का यहाँ अगर क्वालिफाई होता है यहाँ पर पीईटी के लिए, वो कैंडिडेट आज से ही यहाँ पर अपने आप को पीईटी की तैयारी में झोंक दीजिए, क्योंकि यहाँ 2-3 दिन ही बचे हैं आपके रिजल्ट में। और मैं अभी भी कह रहा हूँ कि 45-50 जिसके मार्क्स आ रहे हैं, जिनके मार्क्स 50 आ रहे हैं ना, वो तो बिल्कुल निश्चिंत ही हो जाएं, किसी भी कैटेगरी से हैं, किसी भी जोन से हैं, आपका सिलेक्शन यहाँ पर निश्चित है कि अगर आपके 50 से प्लस नंबर आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन होना तय है, लेकिन अगर आपके मार्क्स 40, 45, 42 आ रहे हैं तो नॉर्मलाइजेशन आपको आपकी नैया को पार लगा सकता है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो नॉर्मलाइजेशन पर काफ़ी कुछ डिपेंड करेगा, आपके लक फैक्टर पर काफ़ी कुछ डिपेंड करेगा। और देखिए कुछ जोन ऐसे हैं जहाँ पर कि 55 भी यहाँ पर आपका जो है ज़्यादा मार्क्स नहीं है, क्योंकि आपकी शिफ्ट पर डिपेंड करेगा। आपकी शिफ्ट अगर इजी थी, क्योंकि यहाँ पर जो इस बार नॉर्मलाइजेशन होना है वो शिफ्ट वाइज होना है। अगर आपकी शिफ्ट के अंदर आपसे ज़्यादा मार्क्स वाले कैंडिडेट की संख्या क्या है, ज़्यादा है, तो यहाँ पर आपका मार्क्स जो है वो इंक्रीज नहीं होगा। इस बात को समझिएगा कि नॉर्मलाइजेशन कैसे होना है। और एक कट ऑफ का वीडियो हम फिर से बना देंगे, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको वो वीडियो मिल जाए, ताकि आपको एक आइडिया आ जाए। और सभी जोन का प्रॉपर कट ऑफ मैं आपको आज या कल में प्रोवाइड कर दूंगा। और कितने लोग हैं जो कि ये चाहते हैं कि हम इस एक बार और कट ऑफ का वीडियो बनाएं, तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप रेलवे ग्रुप डी की तैयारी फिर से करना चाहते हैं, आप रेलवे के किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, तो नीचे हमने डिस्क्रिप्शन में रेलवे की सबसे बेस्ट बुक्स, जिससे कि आपका सिलेक्शन यहाँ पर होने वाला है, वो सारी बुक्स हमने दी हैं, जिसमें कि जितने भी रेलवे के अभी तक के पेपर हुए हैं वो सभी क्वेश्चन हमने उसमें इंक्लूड किए हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने उस बुक का लिंक दिया है, उस बुक को ज़रूर परचेस कर लीजिएगा ताकि यहाँ पर रेलवे की आने वाली वैकेंसीज की तैयारी आप अच्छे से कर सकें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।